एक बार भगवान बुध जेत्वन विहार में चल रहे थे। भिक्षु चक्षुपाल भगवान से मिलने के लिए आये थे। उनके आगमन के साथ उनकी दिंचरिया, वैवार और गुणों की विचर्चावी। बिख्षु चक्षुपाल अन्दे थे। एक दिन विहार के कुछ बिख्षु ने कुछ मरे हुए कीड़ों को चक्षुपाल की कुटी के बाहर पाया और उन्होंने चक्षुपाल की निंदा करनी शुरू करती। कि उन्होंने इन जीवित प्राणियों की हत्या की। वैसे ही चक्षुपाल ने भी उन्हें मरते हुए नहीं देखा और उन्होंने कीडों को जानबूच कर नहीं मारा इसलिए उनकी भदसना करना उचित नहीं है भिख्षुओं ने इसके बाद पूछा कि चक्षुपाल अंधे क्यों है उन्होंने इस जीवन में अत्वा पिशले जन्द में क्या पाप किया भगवान बुद्ध ने चक्षुपाल के बारे में कहा कि वे पूर्व जन्द में एक चिकितसक थे एक अंधी स्त्री ने उनसे वादा किया था कि यदि वे उसकी आँखें ठीक कर देंगे तो वो और उनका परिवार उनके दास बन जाएगे स्त्री की आँखें ठीक हो गई पर उसने दासी बनने के भैसे ये मानने से इंकार कर दिया चिकितसक को भी पता था कि उस्त्री की आँखें ठीक हो गई है वो जूट बोल रही है उसे सबक सिखाने के लिए या बदला लेने के लिए चक्षुपाल ने दूसरी दवा दी उस दवा से महिला फिर अंधी हो गई वो कितना ही रोई पीटी लेकिन चक्षुपाल जरा भी नहीं पसी जाए इस पाप के फल सो रूप अगले जन में चिकित्सक को अंधा बनना बड़ा